Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट की एक्सरसाइज नंबर फाइव सॉल्व करेंगे। इसके MCQ फर्स्ट एक्सरसाइज फाइव की जो और एक्सरसाइज हैं मैं सॉल्व करवा चुका हूं और एक से लेकर जो पाँच तक एक्सरसाइजेस भी सॉल्व्ड हैं, वो वीडियोज़ आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगी एक प्लेलिस्ट में। तो चलिए इसमें हम देखते हैं क्या करना है। फॉलोइंग directnarration को रीड करना है और राइट जो indirect narration है उसको हमें चूज़ करना है। तो देखिए पहला है, will you be here for the next few minutes, क्या तुम यहाँ अगले कुछ मिनट के लिए रहोगे। She said, उसने कहा। यस I answered, मैंने उत्तर दिया यस। तो देखते हैं इसका कौन सा सही होगा। सी, ये रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट होना चाहिए। सेड का आस्क्ड होगा तो आस्क्ड है। अब ऑब्जेक्टिव केस मी, इसके बाद देखिए इफ और यू बदलेगा मी के अनुसार तो आई हो जाएगा, आई के साथ वुड लगा है यहाँ पर। अब देखते हैं आई के साथ वुड भी लग जाता है। अ, और चेंजेस देखते हैं। हियर का देयर है for the following few minutes, next का फॉलोइंग कर दिया, फुल स्टॉप। और इसके बाद आगे है I answered in the affirmative. Yes को जब भी यस होता है, हम पिछली एक्सरसाइजेज में देख चुके हैं, तो क्या लिखते हैं हम, आंसर्ड इन द अफर्मेटिव। तो ये हो सकता है सही। इसके बाद हम अगला देखते हैं, हम सभी एक बार रीड कर लेते हैं। दूसरे में देखिए क्या है, आई के साथ यहाँ पर शुड लगा है और, और यहाँ पर कोई चेंजेस देखिए फॉलो ही नहीं किया, नेक्स्ट ही है आंसर्ड इन द अफर्मेटिव। इसके बाद देखते हैं C, she asked me if I would there for the following few minutes, I answered yes. इसमें यस का यस ही है, आंसर्ड इन द अफर्मेटिव नहीं है। डी देखते हैं, she, she inquired me whether, inquired लगा दिया, ये लग सकता है, वैसे इंक्वायर्ड ऑफ लगता है, इंक्वायर्ड नहीं लगता, केवल इंक्वायर्ड ऑफ। तो यहाँ पर इसमें ये गलती है और ये, ये तो आगे सही है, लेकिन इसका सेल ये चेंज नहीं किया। अगर ये इस तरीके से लिख भी रहे हैं तो सेल का शुड कर देना चाहिए। तो डी गलत है, सी गलत है और इसका फिर होगा इसका ए सही। तो इसका जो ए है ये सही होगा, क्योंकि इसमें देखिए अब यहाँ पर आई के साथ वुड लग सकता है, लेकिन इस वाली में बी में क्या है, नेक्स्ट को फॉलोइंग में नहीं बदला गया है, ए में बदला है, तो ए हंड्रेड परसेंट सही होगा। इसके बाद देखते हैं B, why did you not come to school yesterday, asked the teacher. तो द टीचर ये रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट होगा, आस्क्ड। उसके बाद देखिए अब यहाँ पर अंदर यू दिया है रिपोर्टिंग वर्ब में, तो ऑब्जेक्ट मानना पड़ेगा, जिसमें ऑब्जेक्ट नहीं है तो वो तो गलत ही हो जाएंगे। जैसे पहला गलत है, ठीक है ना, पहले में ऑब्जेक्ट नहीं दिया है।
और डी वाले में भी ऑब्जेक्ट नहीं दिया है, द टीचर आस्क्ड। अब हमें बी और सी देखना है केवल। इनमें क्या है, the teacher asked the student why he पहले लग गया, सब्जेक्ट पहले लग जाता है, और डिड नॉट ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, पास्ट परफेक्ट में बदलेगा, हैड नॉट। कम का गो होता है, third form gone to school the yesterday का द प्रीवियस डे। ये बी सही होगा हंड्रेड परसेंट। सी में देखिए क्या कमी है, वाई के बाद डिड ही लगा है, टेंस चेंज नहीं किया गया, तो इसका सही कौन सा होगा, बी। सी वाले में, आ, सी वाले में इन्होंने क्या किया है, डिड लगा है, टेंस चेंज नहीं किया, किया गया। तीसरा देखते हैं, the wolf said to the lamb why are you making the water dirty, तुम पानी को गंदा क्यों कर रहे हो। तो the wolf asked the lamb होना चाहिए, इसमें सभी में है। अब देखिए ये डबल इंट्रोगेटिव का है तो कंजंक्शन इफ तो लगेगा ही नहीं, पहला हंड्रेड परसेंट गलत है क्योंकि देखिए यहाँ पर इफ लगा है। और उसके बाद देखिए यू लैम के अनुसार हो जाएगा तो इसमें ही कर दिया गया है जिसमें कर्ता पहले है। देखिए ये तो गलत है, बी वाले में क्या है, सहायक क्रिया पहले लगी है, कर्ता बाद में लगा है, तो बी वाला भी गलत है। इसके बाद हम सी वाला देखते हैं, डी वाला भी गलत है। देखिए वाई के बाद ये सहायक क्रिया लगी है पहले, कर्ता इसमें बनाया ही नहीं गया, कर्ता जाने कहाँ है इसमें। सी वाला करेक्ट है, the wolf asked the lamb why he was making the water dirty. तो हमें जो छोटी छोटी गलती है उनको तुरंत देख लेना चाहिए, उसी से हमें पूरे बाग का अंदाज़ा लग जाता है। यहाँ पर देखिए इफ़ की गलती है, यहाँ पर कंजंक्शन लगने के बाद कर्ता पहले नहीं है और डी वाले में कर्ता ही नहीं है, इसलिए इसका सी सी सही होगा, सी ऑप्शन। चौथा देखते हैं, what's what makes you worried, कौन सी चीज़ तुम्हें चिंतित करती है। Said the man to his wife, man आदमी ने अपनी पत्नी, पत्नी से कहा। शी सेड, उसने कहा, only the long separation of my children, यानी कि मेरे बच्चों से मेरी आ, दूरी, लंबी दूरी। तो द मैन ये सब्जेक्ट है, द मैन सेड टू का आश हो जाएगा हिज वाइफ, कंजंक्शन वाट लग गया। अब देखिए व्हाट जो है ना ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है यहाँ पर, यही कंजंक्शन भी है। प्रेजेंट इंडेफिनिट है, मेक्स का मेड हो जाएगा, यू का हर हो जाएगा वरीड वाइफ के अनुसार। तो ये अभी तक सही है। ए शी सेड that, Only the long separation of her children. यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं दिया है, दैट नहीं लग सकता इस तरीके से, इसमें सब्जेक्ट तो होना चाहिए। दैट उसी में लगता है जिसमें सब्जेक्ट हो, वर्ब हो। तो सब्जेक्ट वर्ब देखिए ए में नहीं बना है, बी में भी नहीं है सब्जेक्ट वर्ब, दूसरे वाले वाक्य में सी में है। तो सी वाले में देखते हैं क्या गलती है। सी में यहाँ पे ये गलती है, देखिए कर्ता लगा दिया, ये पहले यू को कर्ता बना दिया, बल्कि यू तो कर्म है, ऑब्जेक्ट है, यानी कि डी वाला हंड्रेड परसेंट सही होगा। देखिए the man asked his wife what made her worried, she said that it was. यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट भी है और वर्ब है, it was the long separation of her children. पांचवा देखते हैं, Gopal said to Ganesh will you like to go to see the cricket match. तो गोपाल आस्क्ड गणेश सेड, देखिए यहाँ पर इंट्रोगेटिव है ना, पहले में गलती है, टोल्ड कर दिया गया, पहला गलत हो गया, पहला गलत है। बी वाला सही हो सकता है, inquired of Ganesh if you would like to go to see the cricket match, B वाला करेक्ट है। अब हम सी वाले में देखते हैं क्या गलती है। यहाँ पर देखिए टू सी है, इसको सौ कर दिया गया, ये गलत है। टू सी ये, ये इन्फिनेटिव होते, ये चेंज नहीं होते हैं कभी भी। यहाँ पर देखिए वुड के बाद लाइक्ड कर दिया गया, बल्कि जो मॉडल होते हैं उनके साथ फर्स्ट फॉर्म ही लगती है, यानी कि बी सही है। गोपाल इंक्वायर्ड ऑफ आस्क्ड या इंक्वायर्ड ऑफ लगता है। गणेश कंजंक्शन एफ है, यू कर दिया गणेश के अनुसार ही विल का would like to go to see the cricket match. इसके बाद देखते हैं MCQ, इसका second part. Read the following narrations given below and choose the right alternative of indirectnarration for each. The angry father said to me, गुस्साए पिता ने मुझसे कहा, do you think you know better than I, क्या तुम सोचते हो कि तुम मुझसे जा-, अच्छा जानते हो। तो द फादर आस्क्ड मी, पहले में देखिए यहाँ तक मिल रहा है कंजंक्शन एफ, यू बदलेगा मी के अनुसार तो आई हो जाएगा। अब देखिए ये इंट्रोगेटिव जो सेंटेंस होता है उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है, डू लगा है, पास्ट इंडेफिनिट में बदलेगा। तो पास्ट जब ये चेंज होता है डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में तो ये अंदर की स्पीच अफर्मेटिव में जाती है, तो पास्ट इंडेफिनिट में क्रिया की सेकंड फॉर्म लगेगी अफर्मेटिव में। I thought उसके बाद देखिए यू बदलेगा आई मी के अनुसार ही, तो I know का न्यू बेटर देन आई बदलेगा ये सब्जेक्ट एंग्री फादर के अनुसार, तो ही हो जाएगा। तो ये पहला वाला बिल्कुल सही है। देखिए आई यहाँ पर क्या है, आई कर्ता कारक है, तो कर्ता कारक ही आएगा, ही ही आएगा। ये वाला सही है। बी वाला भी देखिए बिल्कुल सेम है, लेकिन इसमें क्या है, हिम कर दिया ऑब्जेक्टिव केस। यहाँ पर जो सब्जेक्टिव केस है तो सब्जेक्टिव केस ही रहना चाहिए। बी वाला गलत है। सी वाले में गलती क्या है, आ, यहाँ पर देखिए मी कर दिया, बल्कि यू जो है देखिए ये वर्ब है, ये सब्जेक्ट है, यहाँ पर यू, यू क्या है सब्जेक्ट, तो यहाँ कर्ता कारक होना चाहिए, वो नहीं है। और डी वाले में साई के लिए डिड लगा दी, अफर्मेटिव में डिड का यूज़ नहीं होता है, यानी कि ए वाला हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। उसके बाद दूसरा देखते हैं, Why didn't you go to school today, the mother asked angrily. The mother ये सब्जेक्ट है, the mother asked me angrily, conjunction why, अब यू बदलेगा मी के अनुसार, तो I did not का हैड not होना चाहिए, तो नीचे ये पहला तो गलत हो गया, इसमें नहीं है, दूसरे वाले में होगा हैड not. देखिए गॉन टू स्कूल टुडे का that day, इसमें दू, दूसरे में भी टुडे का that day नहीं किया। और ये देखिए ये दिख रहा है डी वाले में, क्योंकि बी में वॉज not कर दिया, डी में देखिए had not gone to school that day, ये डी वाला ऑप्शन सही है इसका। इसके बाद तीसरा देखते हैं, Don't you know how to read and write, the principal inquired of her. तो the principal inquired of her, ये देखिए ये सिंगल इंट्रोगेटिव है, कंजंक्शन if लगेगा, इफ, इफ या वेदर। पहले में तो लगा नहीं है, दैट लगा, पहला गलत है ए वाला, बी वाले में लगा है इफ। अब C don't present indefinite past indefinite did not know how to read and write, ये देखिए बी वाला सही है। अब सी वाले में क्या गलती है, देखिए सी वाले में गलती है यहाँ पर इंक्वायर्ड ऑफ होता है, इंक्वायर्ड ऑफ, ठीक है, इंक्वायर्ड लिखा केवल। डी वाले में इंक्वायर्ड ऑफ है, लेकिन यहाँ पर डज not का did not नहीं किया, past present indefinite past indefinite में नहीं बदला गया, सी वाला सही है। चौथा देखते हैं, the teacher said to the boys why are you making a noise. The teacher, ये देखिए इंट्रोगेटिव है तो आस्क्ड होगा, पहला तो टोल्ड हो गया, ये गलत है। बी वाला भी, बी वाले में आस्क्ड बॉयज वाई, यू बदलेगा बॉयज़ के अनुसार तो दे होना चाहिए क्योंकि बॉयज़ प्लूरल है, तो बी वाले में तो दे है नहीं। सी वाले में देखिए दे कर दिया गया है यहाँ पर, आर का were making a noise, the teacher asked the boys why they were making a noise.
चौथा हो गया। पांचवा देखते हैं। तो पांचवा देखिए बहुत ही ज़्यादा इजी है। इसका कौन सा सही होगा ऑप्शन कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, जिसका भी आंसर सही होगा तो मैं इसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।